कि अधी लेटर्स रिवाइज कि दर टॉपिक बेटा यहां पर बेटन वाइचोकले रिलेशन फंक्शन मेरे पास जो है अब बेटा देखिए रिलेशन फंक्शन मेरे सबसे पहले आप लोगों ने जो पढ़ा था वो काटीजन प्रोड़क्ट पढ़ा था और काटीजन प्रोड़क्ट की मेरे पास जो है क्या छोटी-छोटी चीजे पढ़ी थी लेट उस डिसक्स डाट फर्स लें काटीजन प्रोड़क्ट में आपको यह कहा था कि अगर मेरे पास जोगे हम डिफाइंड करें वो मेरे पास क्या था कार्टीजन प्रोड़क्त था जिसमें और डिर्ड पियर एलिमेंट आते थे सच दैट ए बिलॉंग चुसेटे भी बिलॉंग तो सेट भी ठीक है जी क्लियर बेटा ऐसे ही हमारे पास एलिमेंट आते थे एंड भी मेरे पास के हैं नॉन अम्ती सेट है अच्या अगर मान लीजे थैंकी बेटा थैंकी मान लीजे मेरे पास इफ ए एंप्टी सेट है और या दी एंप्टी सेट इनमें कुछ भी नहीं है मेरे पास इंग और बाट और आगे लें तो तो दाट मीज एक रोस भी तब क्या होगा है हुआ है वह मैं चुछ सब्सक्राइब करों दो सकते न bell को क्. आधर का रीड़ीं सुदय पास मेरे पास वर यह लोर्ब कि äänhana A मेरे पास B है, N of B मेरे पास Q होगा है, तो बटा हुंडर परसेंट N cross N of A cross B वो P into Q होगा. एक्जाम्पल अगर मैं दूँ माम नीजे, मेरे पास रोड़ एक सेक्ट A में, स्पोस, सेक्ट A है, उसमें 2, 3 और 4 एलिमेंट है, और B में 1, 2, तो बटा A cross B में मेरे पास कितने एलिमेंट्स आएंगे, 100% 6 एलिमेंट है, ओके जी, वो कैसे, पहले तू लिया, तू के साथ 1, फिर 2 लिया, तू के साथ 2, फिर 3 के साथ 1, तू के साथ 2, फिर 4 के साथ 1, और 4 के साथ 2, ओके, ख्लिया, तू अपने आप देख लीजे, कितने एलिमेंट्स होगे, 6, तो यही फॉर्मुला लगाया है, ओके बटा, नाव कम तू नेक्स्ट बटा, मेरे पास तू है, अगर दो ओर्डर्ट पेर इक्वल होते हैं, इसे होते हैं, यहां पर भी ऐसे ही है, अगर दो ओर्डर्ट पेर मेरे पास एक्वल है, तो हंदेट पर्सेंट, पहले पहले बना, सकिंद सकिंद बना, इकोली होता है, क्यों के बेटा, क्लिया, बात समथ आगी सब को, नाव कम तू नेक्सट बेटा, मेरे पास होते हैं, है ऐसे जैसे तो मेरे पास्तों गेट्वी उड़र वाले ट्रीड ट्रीट आर क्रॉस आर क्रोसर पर अगर हम जर्नलाइज करें तो उसमें भी ऐसे ही होता है अगर एण ऑफ एपी है एन ऑफ डी क्यूंव ऑप एसे ही मैं एन ओफ और लिख दूँ तो अगर मुझे एन ओफ ए आप यह वाट समधाई लिखा क्लियर को डाउट तो नहीं किसी को यहां तर यहां जितने भी कोशन बनते ना वो शॉट पॉशन बनते पोई इतना बड़े बला कोशन दे लाता इस चाहते पहलिए बनता ही नियहीं देज्ट हो जाता है अब नेक्स लेक्ट के वटा है बेरे पास नेक्स को्षिंट क्याएं अगर मेरे पास से रिलेशनन ने किया मान ली जिये क्योंकि ये मेरे पास कटीजन प्रड़क्त परक्ष ABOUT हैं चैप्टर का के रिलेटेड आपको सारा कुछ समझा कि कि का टीजन प्रॉडक्ट में से हम जब कुछ अले में मतां फ्रेंट सारे इमन से करेंटों हो सारे के भी कर सकता है और कdle सकता हैं तो उसे हम क्या नाम बेदेते रिलेशन बेसिकली रिलेशन क्या है यह सबसेट है का टीजन प्रोड़क्ट का अंडर सर्टन कंडीशन अगर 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 नहीं दालती तो उसे हम कहते हैं प्रॉपर सबसेट यहां प्रॉपर नहीं है वो इक्वल भी हो सकता है अगर जैसे मां लीजे मैंने मेरे पास एक रॉस बी में ऐसे ऐलिमेंट से मेरे पास 1 1 कि 1 2 3 2 4 ऐसे हैं और मैं कहूं कि मैंने कैसे ऐलिमेंट लेने अजयां टू बान नहीं लेती मां लीजे मैं टू-टू लेते A less than equals to B मैंने रिलेशन डिफाइंड किया A B such that मेरे पास A less than equal to B तो ये सारे के सारे elements आजाएंगे 1 equal to 1, 2 equal to 2 2 is less than 3 2 is less than 4 आएंगे के नहीं आएंगे आएंगे एंगे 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 clear जिसे एक इग्जामपल देखे समधाया की जरूरी मिया की वह प्रॉपर सबसेट वह वह सबसेट ओनाची ओके समझागी बेटा नाव अब नेक्स्ट वेटा मेरे पास वह है अच्व अब मैं आपको यहां पर बता दू की अगर मान लीजे तो पावर पी के नंबर ऑफ रिलेशंज लेखने हैं अगर मैंने नंबर ऑफ रिलेशंज देखने नाव की पावर पीकिल नंबर ओफ रिलेशन्स देखने है फ्राम ए टू बी या नंबर अफ सबसेट्स देखने फ्राम ए टू बी दोनों का फार्मूला सही मिया था ओके नंबर ओफ सबसेट्स देखने है यह देखें अक्षैन फिलीत संवह बिलन की कुणकर ड्रिलेशन है फॉब Dalini एक भॉस नुम अबर ऑफ सबसेट्स दू आफ क्रतने अंबर कुछ को वार्थज दुन भॉसरी के है कि इसको एसे गुजब काने रिकियों सोविकुज न की न redemption यह एक है क्लियर अब अब एक नैस्त मेरे पास अगर मेरे पास रोंगे कोई डिफाइन किया है फ्रॉमएं नॉन एंपी सेट ए टू नौन एंपी सेट भी तो बैटा जो रिलेशन मैंने दिफाइंड किया यहां पर एवी कुछ भी डिफाइन किया इक एवेर इतना तो मुझे प certain condition relation condition जभूर होती नहीं तो यह चार्टीजर प्रट्रक्क की डेफिनिशन बंददत नहीं अब ज़रा देहन से देखना अपस्त प्रस्ट अलीमेंट जो है कुल का सेट वर्स्ट अलीमेंट्स आफ जो है आप उसे हम क्या कहते हैं डुमेन ओफ आप सेकिंड सेकिंड एलिमेंट मेरे पास होगे रेंज ओफ ओके जी उसका सेट सेकिंड एलिमेंट का से अब देखिए नेक्स वेटम मेरे पास तो है यहां पर मैंने आपको डुमेन बता दी रेंज बता दी हाँ जी अब एक जो है अगर रिलेशन एटू भी है तो जो भी सेट होता है ना उसे हम कहते हैं को डुमेन ओफ आ कि ओके जी नेक्स वेटम मेरे इसमें बताने के लिए अच्छा एक चीज यहां बता दू आप मुझे बता सकते हो जो डुमेन ओफ आर है वो सेट एका क्या होता है अगर मैं फिल इन दी ब्लैंक्स में कोशन डाल दू डूमेन ओफ आर इस डाश ऑफ ए कैसे डूमेन में भी के अलिमेंट आई नहीं सकते अभी तो मैंने बताया डूमेन ओफ आर जो है वो मेरा अन्दी सबसेट होता है में बिलकुए मैंने प्रॉपर सबसेट नहीं भूला आपने आधा एक पार्ट में बोला एक आपार्ट में आधा पूले इकुल टू भी हो सकता है जरूरी तो नहीं कि सारे कि सारे कोई सबसेट जो है प्रॉपर सबसेट नहीं बोला मैं अगर कोई बच्चा इतना लिखेगा ना तो मैं कोई नंबर नहीं दोंगे वैसे एंसी क्यू पोशन थैं एक में यह एक में यह आप्शन है तो जो इसको टिक करेंगा उसी को नंबर मिलेगा नहीं कि समझ आई बात कि पेरी जो आप पोशन होंगे ना उनके आंसर वहां वेरी क्लोज होंगे यहीं तो जच करने हों यहां सही तो बेसिक अंडर्स्रेंडिंग बता चले कि नहीं के तबी तो मैंने प्रापर सब्सेट बोलगें बोला प्रापर सब्सेट होता तो टू नहीं आता मैंने क्या भुए संसे तो चुःंकि कि मैं आपके दिमाग को सोच रही थी कि आप किस लेवल तक फिर मैंने आपको बताया अगर एक सेट ए में वन टू थ्री है अना और दूसरे सट में 456 है मैंने वह एलिमेंट लेने हैं जहां पर भी बढ़ा होगा कि अचेट आप कहरे हो कि वह एक वह एक वर शबसेट जड़ूरी नहीं कि प्रपर गोता हंडर पर उता तो इक वला साइन नहीं काई बार सारे के सारे अलिमेंट आज़ते हैं अगर मैं कुछ वह लोग एलेस दनीक्वल टू भी तो फिर वहां पर प्रॉपर सबसेट दिना चलता बात समझ आई बेटा एवरी वान ओनलाइन सुडेंट्स चलिए नेक्स्ट बेटा मेरे पास तो अच्छा जो रीज ऑफ सेट्ट वह वह कोड में का गया होता है सबसेट अगर मैं रेंज की बात करो यहां पार बीज ओफ सबसेट आप बी यह कोड में बीज अ कोड में नो है ना वाप बी लिख दो यह कोड में लिख दो वन इसन से ठीकित नाओ कम टू नेक्स बेटा अगर मेरे पास तो है ए और बी दो नॉनम्टी सेट और एक फॉंक्शन डिफाइंड किया है फंक्शन क्या होती है एक मैपिं फंक्शन्स घर पे रखते हैं चाहे वह आपका बदे चाहे किसी के घर रंइक सारा मनी है और बॉटल में एक बांडरी फिक्स करते हैं ऐसे ही फंक्शन में मैपिंग मैपिंग का मतलब अच्छा एक और मैं आपको एक्जांपल इसके को रिलेट देती हूं फंक्शन में जाना है आप त्यार होके जाते हैं आप डिफरेंट लुक करते हैं बंदा वही एक सी है पर्सन वह एक सी है जब को फंक्शन आ गया मैपिंग होगी पूंद्री सेट होगी तो फंक्शन बंदी इसलिए फंक्शन को हम क्या कहते हैं एक मैपिंग कहते हैं आप रियल लाइट से कोर्रेलेट करो ना वही है एक अन्टाइडी नाइट सूपैन के कोई बनता तो नहीं जाएगा ना अना कोई आने भी नहीं देगा आप नाइट सूपैन के जड़ा ट्राइब करो किसी होटल में एंट्री करने के हैं ठीक है ना पॉसिविल्टी नहीं अना सेमेर तो वो रूल मापिंग इस रूल है यह रिलेशन के तनह हैं बट इट्स रूल तो अटें शर्टन तिंस बट रिले वहाँ पर मुझे डिलेशन में एक नोशी स्में अलिमेंट लेती ती यह यह वास्ट होता है यहां रिएल डू रिएल करती हूं आउट्वूट मुझे मिलता है फंक्शन में यह अपनी तरफ से जिसके एगर फंक्शन उसने अपनी मर्जी कर नीं सीमिव स्हें टीक है ना जैसे मैंने f of x defined किया e power x f of x defined किया mod x real to real है मेरे पास अना natural to natural भी हो सकता है integer to integer भी हो सकता है लॉग करवा देती है जी लॉग बेसिकली हम प्लस फू में इंटर्टीूस करवाती है ठीक है ठीक है ठीक जब हम डरीवेटिव करवाती है तब आपको थोड़ा सा बता सरूर देते हैं पर बेसिकली लॉग फंक्शन हम प्लस कुमें ही बताते हैं ठीक है अगर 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 सबकों तो मेरे पास जो है फंक्शन किया है बेसिकली यह मैप है जो एसोसीट करता है हर एक एलिमेंट आप सेट एक जो है सेट भी को मैंने आपको पहले किया दिया फंक्शन में जाना है अना वही बंदा जाएगा तो वैल ड्रेस्ट होगा नाइट सुट पैन के तो कोई नहीं जाएगा तो एसोसीट कर रही हूं है एक्स को फंक्शन के साथ और आजकल तो वैसे ही बहुत क्या करते हो मैंदी का फंक्शन है जी आलओ बैंदी का फंक्शन है थी कहले जाती है आजकल तो जाधा ये तो रहेलेट करते हूं कि है कहाँ राकी गाप कुशन था अच्छा ड्रेस को प्रक्रेस नहीं यह कलर भाएननिंस अपने तो ऑन मैंपिंग करते हैं एसोसी करते हैं according to the team we give dress code to everyone same is he अब मेरे पास हो है बस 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 बेटा अब हम function को कैसे रिपेजेंट करते हैं जैसे relation को मैं ordered pair से डिफाइन करती थी function को mapping from a to b कि किसी एक सट के किसी और सट से सब्सक्राइब मेरे पास हो गए अगर a b f को भी लॉंग करता है न तो इट्समीन की f of a जोगे वो भी यह एक्स वाई लिख दू अगर एक्स वाई अफ को भी लॉंग करता है तो 100% f of x किसके को लोगा वाई कि बात सम्मझ आगे बेटा क्लियर कोई डाउट तो नहीं चलिए बेटा अब मेरे पास जोगे function में मैं आपको बात बताओं अच्छा कि नॉमली मैं आपको बता दूं कि रिलेशन में कुछ सबसेट उताती है हर एक का तो function में हम हर बंदे की में जुरूर रखते हैं आपने function रेंज गिया अना दस बंदों को बुलाया तो सीट्स कितनी रखोगे दस रखोगे कोई पर्सन ऐसा नहीं हो ना चाहिए जिसको बुला लिया और सीट ना रखो उसकी आप यहां से यू आ सब्सक्राइब कर रहे हो यहां पर मैपिंग कर रहे हो वां तुम कह रहे हो कि मैंने दस बंदे लेके जाना इपने फंक्शन कि अगर यहां पर मैपिंग कर रहे हो वां टू थ्री फॉर फाइव की हर एक ही इमेज जरूर मोनी चाहिए कि कि अगर इमेज है तो तभी वह फंक्शन होता है नहीं तो फंक्शन नहीं होता है दूसरी बात जो है मेरे पास अगर डाइग्राम से बता हुआ है कि यह लीजिए यह फंक्शन डिफाहिंग की है मैंने ठीक है अब डाइग्राम से आप मुझे बताओगे कि यह फंक्शन है कि नहीं इस इट फंक्शन क्यों नहीं है जो है वान टू मैंनी सिंपल सा यह एक ही है एक की दो को इमजीज है अरे बंदा एक रखा है हना आप कह रहे हूं मैं आपको साथ लेके चलेंगे सीटे मेरी दो रखदी इस नौट फंक्शन मैंने आपको एक्जाम्पल भी दिया था हम मीटिंग करते हैं अमने पर संकी सी मैनेजमेंट के मैंबर को दूला रहे हैं अना एक में का नाम लिख दिया और एक में इंगी पोस्ट माइट भी इस दर डिरेक्टर अफ द अनी इंस्टुचिशन ही इस अ प्रिंसिपल आप दा इंस्टुचिशन हम जो भी नाम देते हैं अना तो दाट इस नौट ए फंक्शन वान तू मैनी से दो मैनी एक से जाता होगी ना तो विच और इस इस अ फंक्शन और नौट को आपको पता होना चाहिए ओके अचा चलो नेक्स एक और एक्जांपल देतीम कि चलो जो इस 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 फंक्शन वाइन और यहां पर इसकी में जोनी चाहिए थी में है तो मैं कैसे फंक्शन करें को कि क्लियर आरेमान क्लियर चलिए अब नेक्स्ट कि अच्छने मैंनी टुमान हो सकता है क्या एक्जांपल दिया था कितने सारे कैंडिडेट किसी भी स्कूल में एक पोस्ट मिकली है अप्लाय करते हैं आप इस फंक्शन मेला लगा होता है है तो गेट टूगेधर यह ना कहीं इंटर्वियू है को कुछ है आप इस फंक्शन फॉरस ठीक है कि बात सब्सक्राइब चलिए अम मेरे पास जोगे अब इटा आप पोस्टन कर वाने लगी हुँ तिहां से सुनना ठीक है एंसी की टाइप पोश्टन स्क्रम बिस्ट अपर बाकी जो में फंक्शन की डुमेन और रेंज मैंने आपको बताया था उस पर थोड़ा सा पहले बता देती हूं फिर एंसी की स्टार्ट करती हूं फंक्शन की डुमेन होती है इंपुट जहां पर वो डिफाइंड होता है कि कोई ऐसी वैल्ली ना हो जहां पर वो डिफाइंड नहीं होता और रेंज क्या होती है आउट जैसे मेरे पास अगर यह फंक्शन इंपूट आप कोई भी वैल्ली पूट कर सकते हैं मैं राइट यह नहीं हरे के लिए यह डिफाइंड है लेकिन अगर फंक्शन मैं यह लिख देती है कि आर माइन जीरो क्योंकि जीरो पर यह डिफाइंड होई नहीं सकता अगर मैं ऐसे लिख दूँ कि अगर पी त्री इंप्लिव्र आर माइनस री नो अंडर उट के अंदर नेगेटिव आ सकती है एक्स माइनस री ग्रेटर रन जीडो इक्वल टू जीडो नहीं अगर यह फंक्शन ऐसा होता तब ग्रेटर रन इक्वल टू जी अचा वह पहले छोटे छोटे रूल्स बतातूं फिर हम स्टार्ट करेंगे यह बात समझा गी पचा चला के नहीं क्योंकि अगर मैं यहां इक्वल टू जीडो ले ले लेती डाटमीज एक्स की वल्यू थ्री पूट कर सकते थे थ्री पूट करते थे गया बन जाता जीओ वन बाइजीरो इस नौ डिवा क्यों कैसे ले सकते हैं के लिए नेक्स कुछ हमने फॉर्मूलेश कह लीजिए या इडेंटिटीश कह लीजिए वह लॉन की मॉड एक्स ग्रेटर दिन ए तो मैं आपको क्या समझाती हूँ यह देखो माइनस एट हुए अमेशा चाहे स्क्राइब लावे चाहे ऐसे है यह गरेटर में बाहर वन या अप ऐसे भी लिख सकते हो एक्स ग्रेटर दन माइनस एग ग्रेटर देन और मने इकवाट दे को मीरे को ऐसे नहीं सही लगता मैं आपको बेलिक आप ऐसे लिखो मैं कहए माइनस इंफिनिटी यह इंफिनटी एक्स बेलॉंग्स माइनस इंफिनिटी ये इंग्लुड कर लेती हूं मैनलस को उन टो सुन एटेटिन ओके अगर मॉड एक्स लेस्टने तो लेस्ट मतलब अंदर मन तो एक्स बिलॉंग्स तू अब इक्वल टू नहीं है ना तो ओपन माइनस ए तू है तूली लाइन तीन ही तो पार्ट्स में डिवाइड गीव है यह जो कहें पॉस्टीड पॉस्टीड यह नेगटिव ग्रेटर मतलब पॉस्टीड लेस्ट मतलब नेगटिव एक्वल टू तो पोश्टन पेडिपेंड अगर वहां इक्वल टू गेर तो यहां लोगा दो नहीं है तो ना लगाओ समझा गई क्लियर फिर उन्हें क्या किया था अगर यादो यह सारा लीनियर में भी यूज होता है लीनियर इनी क्वालिटीज में पटको चलो नहीं आना जबतें अधि अधिक फिर और मॉड एक्स स्केयर जो गए ग्रेटर दन इक्वल टू इसके सेम अचा मॉड नहीं भी हो एक्स्केयर भी हो वही रूल लगना है जो मॉड में लगा पड़ी चेंज नहीं है कि क्लियर क्योंकि यह कब यूज होना है आपका जब कई पर इंटर्वल या फंक्शन ही ऐसा आगया अब जैसे मैं आपको बताती हूं यह आगया कि यह लीजिए तो जिस बच्चे को रूली नहीं पता होगा वो क्या करें तो क्या करेंगे इस कांसे डोमें क्या लिखेंगे एट मीज एक्स बिलॉंग्स मेरे पास माइनस इंफेनिटी तु माइनस थ्री क्लोज यूनियन थी तू इन्फिनिटी के टोबी क्यास है थे माइनस री और त्री कैसे डूमें करेंगे पेटा आप आर माइनस ऐसे लिख सकते हैं आप यह क्यारें इसको अपन कर एसे हैं कि पता कि है हम किसी सेट में से इंटर्वल नहीं माइनस कर सकते हैं गलत अगर आप ऐसे लिखते हो यह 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 तो इसका मतलब है आर में से माइनस थ्री और थ्री गया बड़ेट में से आर इसन सब्ढमश्यय पूर बड़ा उसमें से कैसे माइनस कर दें इंटर्वल तो उसके लिए हम ऐसे लिखते वटल गलत नहीं मैं इसको कहती है बट मैंने कभी देखा नहीं से लिखा हुआ किसे ऐसे लिखा हुआ देखा है बड़ इसका मतलब है रियल में से दो एलिमेंट्स माइनस हुए हमने दो तोड़ा करने हमने तो यह जो पूरी गॉंडरी थी माइनस री यह पूरा इंटर्वल माइनस करें कि क्लिया सब को बात समझ आ गई तो बेटर रही ओल्वेज लाइक अगर कोई ऑप्शन ही नहीं है अगर मालो किसी टीजर ने लिख भी दिया तो फिर यहीं ऑप्शन टिक करोगे यह तो बिल्कुल ही गलत है और यह वी गलत है कि इसमें तो माइनस ट्री अट्री वी डिलीट हो गया बट वो तो मुझे चाहिए ना क्योंकि इस पर लोगुस है क्यासे मैंने आज तक भी यह से लिखा नहीं देखा है कि बात समय आगी बाकि ऑप्शन नम लिख रहें गलप मुझे नहीं लग रहा अगर मैं रियल को देखूं माइनस एंफिनिटी है तो वो भी इंटर्व और उसमें से इतना माइनस कर दिए हैं बट जितना कामने देख सेट में सेट माइनस करते हैं याइलिमेंट माइनस करते हैं किसका मतलब तो मैंने ओल्मोस को दोमीं तक अभी कोशन्ज नहीं करवाए बट हर टॉपिक का आपको वो बता दिया कि हम कैसे कैसे कर सब्सक्राइब है कि इसके बाद हो गए हम लोग या करेंगे वी विल डू दर कोशन जो है आफ्टरवर्ड कल से हम कोशन जी करेंगे इसके तार्गे अट लीस्ट यह दो चाक्टर स्ट्रेट लाइन अच्छी था हो बता ओके तिल देन गुद्बाइ एंड टेक एट